आज के वीडियो मैंना पहले आप ये घर देखिए ये विकी और अंकिता का घर है ये देखिए ये बेडरूम है अब ये एक्चुली तहल का विकी और अंकिता के घर पे गया था तब उसने शूट किया है और ये देखो किता बड़ा हॉल माइंड ब्लोइंग है माइंड ब्लोइंग घर वो विकी को शौक था बिग बॉस में आने का वरना चीजे जब ऐसी हो तो हमारी जो परसनल लाइफ है न वो कभी टीवी पर नहीं आने चीए मैंने आपको ये जो वीडियो बताया है उसका असली कारण बताता हूँ अलग-अलग इंसान रहते हैं अब कोई ये वीडियो को देखकर मनी मन ये सोचता है कि काश मेरे नसीब ऐसे होते हैं कोई ऐसा सोचेगा मैं भी ट्राइ करूगा फ्यूचर में तो कोई सोचेगा अर सी वक्त अपने दिल के अंदर ये बात करना के यार मैं ऐसा बड़ा घर बनाके रहोगा कभी ये नहीत सोचना के मेरे नसीब में नीहां क्यूंकू नसीब में है आएगा जरूर आएगा हम सब मेंनत करते हैं ना हमस्ब को हक है बड़े घर का अब्राट घूमने का चर्थ है ना simple है आपको है ना सोचना पड़ेगा और ऐसा नहीं है वो सोच कर जो चल रहा है उसा बिगाड़ दिये नहीं आप सोचो सोचना इस first thing automatically आपने सोचा है तो बहुत सारी चीजे दिमाग के अंदर आएगी और सब चीजे होगी बट कभी भी ये नहीं बोलना कि हमसे तो नहीं हो पाएगा अब बस सोच तो लो वो सुनेगा ना यूनिवर्स अग बात जाएगी ना अच्छी बाते करो कभी भी ये नहीं बोलो के नहीं मैं तो ये बनी नहीं सकता मेरे से तो ये होई नहीं सकता हमें थोड़ी ये सब मिल सकता है ऐसा नहीं हमें मिल सकता है हमें मिलेगा हम बड़े बनेगे, हम पैसे वाले बनेगे, हम लोगों की मदद भी करेगे, हम एक अच्छी जिन्देगी गुजा रहेगे अपने आप से ना ये सब चीजों का रोज वादा करो, पूरे दिन के अंदर है ना एक दो मिनिट ट्राइवेट में बैठ जाओ, सिर्फ अच्छी बाते अपने लिए करो, उसके बाद देखना आटमेटिकली लाइफ कैसे बदलती है, कंडिशन है, महनत जोड़दार करना है, वो रास्ता बताएगा, सब दर्वाज़े खुलते जाएगे, मैं दिखाता हूँ, तहल का ने विकी को क्या कहा, देखिए आप, एक बात बोलनी है, मज़ा आगया भी आपका गड़ देखकर या, दिलकुश हो गया भी है, मुझे कमेंट आया, कि अब बिग बॉस के अलाव मैं आपको बताऊगा, इसके साथ साथ मैं बॉलीवूड बताऊगा, और भी बहुत सारी चीज़े अड़ होगी, आज की वीडियो के अंदर मनारा अभिशेक मुनावर, ये तीन तो है, बड़ इसके साथ मनीशा रानी को एड़ किया गया है, पबलिक को थोड़ा घुसा आ राओ छोटी सी प्रेयर कर लेते है, ये पूरी दुनिया में अमन शान्ती रहे, कोई बीमारी फालतुकी ना आए, सब इनसान है, उसे अच्छी तरीके से काम करने का मौका मिले, आगे बढ़ने का मौका मिले, जो इनसान मेहनत करता है, उसे कामिया भी मिले, जो इनसान अभी भी कोई तकलीफ ना आये, प्रॉब्लम ना आये, और अगर प्रॉब्लम आती भी है, तो वो रास्ता बताएगा, और प्रॉब्लम चली जाएगी, आपको थोड़ा सबर, पेशन्स रखना है, सब चीजे हल हो जाएगी, यंग जेनरेशन है, जो बहुत पढ़ाई करते ह उनके percentage अच्छे आये, जो बच्चों का पढ़ाई में दिल नहीं लगता है, उपर वाला करें कि उनका पढ़ाई के अंदर दिल लगे, मेरे पास दो ऐसे भी कमेंट आये, एक कमेंट आया था, कि उनके बच्चे की शादी हो जाए, सेकेंड कमेंट आया था, उनके बच्च के मबब के उपर वाला हेल्दी और लंबी उमर दे, हर किसी के जो चिल्डरन है, उन्हें खुशिया मिले, सक्सेस मिले और हैपिनेस मिले, वीडियो शुरू करते है, अब मनारा का वो किस कांट्रोवर्सी पता है न, हर रिपोर्टर पीछे पढ़ा है मनारा के, कि मुनावर ने अंदर बोला था, अंकीता को, कि मनारा ने जो मुनावर को किस किया था, तो उसे अनकमफ़रेबल फेल हुआ था, बहुत बड़ी चीज हो गई है, कि लोगों ने क्या किया है, अपने अपने आप से, ऐसी फोटो, कोस्ट की है, कि मुनावर को पब्लीकली, माफी मागनी कि यह मनारा से, अब यह बात पहुची मनारा तक, अब मैं आपको बताता हूं मनारा ने क्या कहा, जानक पब्लिक अपॉलोजी की बात से, मैंने अपॉलोजी नहीं मागी, अब यहाँ पर एक छोड़ी सी बात कहूं, बहुत सारे लोग बोलते हैं, मुनावर का पियार, मना मनारा का पियार, एकसेटर, एकसेटर, अब यह पियार क्या वो लोग तो वो लोग की लाइफ के अंदर सब चीजे हैं, हमें बस यह है कि किसी के उपर अगर कोई तकलिफ आती ही ना जाए, तकलिफ खतम हो जाए, बस, तो हम खाली यह चाहते, चाहिए फिरो कोई भी हो, ज मनारा जो है, उसके लिए तो वो दोस्त है, और मनारा ने कल भी कहा था, कि उसने किस कॉंटेक्स में कहा हो, अब क्या करना चीए, कि यह टॉपिक को है ना, एंड कर देना चीए, मुनावर काम करे, आगे बढ़े, वो इंपोर्टन्ट है, मनीशा रानी, तो पहले ना, मैं मैं आपको मनीशा रानी का वीडियो बताता हूँ, जिस पर पब्लिक भड़क गई है, देखिए, अब मैं आपको पब्लिक के रियक्शन बताता हूँ, वोटेवर घमंड आ गया चपरी रानी को, वोटेवर तो ऐसे बोल रही है, जैसे बिग बॉस से पहले लोग इसको जा लगी है, चोपड़ा से उपर नहीं जा सकती, मनीशा रानी, ज्यादा उड़ो मत, she is extraordinary, sophisticated, intelligent, beautiful and very very real personality of Big Boss 17, she is not whatever, मनीशा रानी, you should correct your words, I am your big fan too, like मनारा चोपड़ा, कुछ प्यारी नहीं है मनीशा, नागिन है नागिन, घमंड आ गया है, इसको जो भी है, वोटेवर, अब मनीशा क्या समझने लगी है अपने आपको, अब मनीशा रानी है ना, she is also very sweet, बहुत अच्छी लड़की है, दिल की लड़की है, हमेशा कहता हूं, यह जो हमारी जुबान रहती है ना, उससे हम पूरी दुनिया जीच सकते हैं, और उसी से हम बरबाद हो सकते हैं, अब यहा फिर उसका बतंगड बनता है, तो इसमें अभी मनीशा रानी ने एक चीज़ बोल दाली, उससे इतना बहुत हेट देने के जिगापर, ठीक है, एक चीज़ हो गई हो गई, लेड़को करो, बहुत सारी चीज़े हैं, जो मनीशा रानी की अच्छी भी है, अब नुरा फत्यी का मैं आपको पूरा कम्प्लीट वीडियो नहीं बताऊगा, मैं आपको एक छोटी से क्लिप दिखाता हूँ, वो क्लिप आप देखिए पहले, अब मैं आपको पहले पब्लिक रेक्शन दिखाता हूँ, इसकी अलावा कुछ आता है इसको, जब भी नुरा दान्स करती है, तब बल्गर लगती है, यही एक काम आता है बिचारी को, क्या यार, डान्स के नाम पे कुछ भी, इससे दुनिया फैमिली शो बोलती है, यह लास्ट कमेंड लेते है, अब देखो, कमेंड में भी था और मैं भी बोलता हूँ, एक चीज है, ओटीटी है ना, ओटीटी, लोग मोबाइल पे देखते हैं, अब यह जो नुरा फतेई का शो है ना, यह टिवी पर आता है, फैमिली साथ में बैठी है, और देख रही है, कभी अगर ऐसी कोई शूट हो भी गई है, तो इन लोगों को है ना, एडिटिंग में वो चीज काट लेनी चीए, क्योंकि हर चीज पैसा नहीं है, अनीमल मुवी है, सब को पसंद आई, ठीक है, मैं भी बोल रहा हूँ कि अच्छी मुवी है, बट थोड़ी वो चीजे है न वो चीज नहीं दिखानी चीए, जैसे वो मेरे जूते चाट ले, ठीक है, वो एक चीज रॉंग थी, बहुत सारी चीज थी एनिमल मुवी के अंदर, मैं मुवी को रॉंग नहीं बोल रहा हूँ, बट क्या है, क्या है कि जो जनरेशन है ना, उससे हम क्या सिखा रहे हैं, व बहुत इंपॉर्टन अब एक बच्चा है, जब पैदा होता है, तो उसका दिमाग है ना, कोरा होता है, प्लैंक होता है, अब वो जगो जो, चीज चीज देखेगा hem लोगों इससे ना सब अच्छी चीज़े होगी दुनिया के नदर अभिशेक को जब पूछा गया कि अभिशेक अगर आप और मुनावर नहीं जीतते तो आपको क्या लगता है कौन डिजर्विंग था तो सुनी अभिशेक ने क्या कहा मुझे पता है मैंने आपको डिस्टब किया बट आप लोग जो मुझे लाइक करते हो कमेंट करते हो पिछले वीडियो में किया है ये वीडियो में करोगे तो मुझे मेरा फर्ज है कि मैं आपको थैंक्यो सो मच कहू थैंक्यो सो मच दिल से कल के वीडियो के लिए उसके पहले के वीडियो के लिए और आज के वीडियो के लिए एडवांस में और अगर आप लाइक और कमेंट नहीं भी करते हो ना आप मेरे चैनल पर आए आपने वीडियो देखी उसके लिए भी थैंक यू सो मच उसके बाद अभी शिक का और एक वीडियो आपको दिखाता हूँ, देखिए अब फईजू है, उसने मुनावर के लिए क्या कहा, सुनिये मुनावर का और एक वीडियो दिखाता हूँ, देखिए ये भी मैंने वीडियो दिखाया ना तो सिर्फ इसलिए दिखाया है, कि वो कैसे सेक्यूरिटी गाड के साथ भी मुनावर खड़ा है, तो ऐसा नहीं है कि मतलब PR में मुनावर का अच्छा दिखाता हूँ, तो मुनावर जिस तरीके से सेक्यूरिटी गाड के साथ बात कर रहा था उससे मुझे यही बोलना था कि हम कितने भी बड़े बन जाएं ना तो अगर हम हमबल रहते हैं डाउन टू अर्थ रहते हैं अच्छी स्माइल से सेक्यूरिटी गाड या किसी से भी मिलते हैं तो वो खोश होता है और हमारी इसके अंदर एक थोड़ी बहुत अलग चीज़े आ जाती है भाई रहता है इसका छोटा वाला यह एक बार इससे पैसे मांगने के ले आता है तो यह क्या करता है जो पैसे वाला हो गया है वो कहता है कि नहीं यार अभी तो मुझे ही तकलीफ है ऐसा वैसा करके उसे टाल देता है उसके बाद एक बार वो कार के अंदर जाते रहता है तो गेट के पास साना एक आदमी ख़ड़ा होता है टाई पहन कर तो वो ऐसे सर सर करता है तो ये काच निच्छे करता है तो बलता है सर मैं बहुत दिन से आपकी आफिस में आ रहा हूँ मुझे उन लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है प्लीज एक बार आप मुझसे बात कर लीजिये मेरे अंदर बहुत टैलेंट है मुझे जॉब दे लीजिये तो जो 32 येर्स का जो पैसे वाला हो गया है उसका नाम रहता है रमश तो वो क्या करता है इसे बोलता है तेरी हिम्मत कैसे होई मेरे सामने खड़े रहने की और ऐसे मेरे पास आकर बात करने की चल दफाओ उसके बाद आहिस्ते आहिस्ते वो बत्तमीज होते जाता है उसके स्टाफ को डिजरिस्पेक्ट करता है एक दिनों सोया रहता है अचानक यम्राज आते है और बोलते है कि भाई तेरा टाइम हो गया चल मेरे साथ तो वो बोलता है क्या टाइम हो गया मैंने तो कितने सारे plans बनाया मेरी जिंदेगी के मुझे नहीं आना है तुम्हेरे साथ यम्राज बोलते है तेरा time हो गया चल अब वो उपर जाता है गौड को बोलता है आपने मुझे इतना जल्दी क्यों बुला लिया मुझे तो क्या-क्या चीज़े करनी थी गौड है ना हसने लग जाते है गौड उसे बोलते है तु करता वो है जो तू चाता है होता वो है जो मैं चाता हूँ तु कर वो जो मैं चाता हूँ तो होगा वो जो तू चाता है मतलब समझ भाया फिर से एक बार रिपेट करता हूँ तू करता वो है जो तू चाता है होता वो है जो मैं चाता हूँ तू कर वो जो मैं चाता हूँ तो होगा वो जो तू चाता है अब वो गौड को कुछ था है मतलब मैं समझा नहीं गौड बोलते है मुर्ग इंसान तू गरीब था उसके बाद मैंने तुझे पैसे वाला बनाया पैसे वाला बनने के बाद तेरे अंदर घमंट कितना आ गया तू अपने भाई को पैसा नहीं दे रहा है उसके बाद तू लोगों के साथ बत्तमिजी से बात कर रहा है देख मैंने एक मिरेट में तुझे उपर बुला लिया न तो वो भगवान के पास माफी मांगने लग जाता है कि नहीं नहीं मुझे माफ कर दो मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई तो भगवान हसते है यह जो रमेश रहता है जो पैसे वाला वो रोते रहता है और अचानक उसकी अलाराम बचती है और वो सपने में से उड़ जाता है और उसे सब चीज समझ में आ जाती है और दूसरे ही दिन अपने भाई को बुलाता है वो एंपलॉई को काम देता है सब के साथ अच्छी तरीके से बात करता है तो यह कहानी के जरीए मुझे सिर्फ यह बताना था आपके पास जब बहुत पैसा है तो हमारी जो फैमिली है उसके अंदर जो फैमिली के बाहर है जिसे जन्यून जरूरत है उन लोगों को उसके बाद रिस्पेक्ट, डाउन टू अर्थ, हमबल तो हमारा जो सकसेस है ना वो हमसे कोई छीन नहीं सकता है और हम और कामियाब होते है उमर भी लंबी होती है मेहनत करते रहना, उपर वाले पर विश्वास रखना, अगर आपका कोई काम नहीं होता है, थोड़ा सबर पेशन्स काम हो जाएगा फेल होने से डर्वामत उसमें से कुछ सीथना हर इनसान जो दिल से मेहनत करता है, महबब को खुश रखता है सबसे अच्छी तरीके से रहता है उससे कामियाबी जरूर मिलती है पूरे दिन में ट्राइ करना 6-8 ग्लस पानी पिनेगी इसकी अलावा थोड़ा वाकिंग, थोड़ा जॉगिंग थोड़ी एक्सेस कर लेना इससे आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सबस्क्राइब करना थैंक यू सो मच गॉड ब्लेस और विश वेरी हैपी लाइफ